कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। तो भाई बात कुछ ऐसी है, बच्चे बहुत दिन से कर रहे थे जिद कि कुछ अच्छा खाना है, बाहर वाला खाना है, तो हमने डिसाइड किया चलो कुछ घर में ही टेस्टी सा बनाते हैं। ये होगा आपके लिए सरप्राइज़, एंड में रिवील करेंगे कि हमने क्या बनाया, कैसे बनाया। उसके पहले हमने कुछ कर ली हैं तैयारियाँ, जैसे कि थोड़ी सी प्याज कर ली है चॉप, थोड़ी कैप्सिकम है, थोड़ी अनियन है, और अभी हम इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आपको साथ साथ बताते भी जाएंगे कैसे कैसे क्या होगा। मैंने संभाल लिया है जिम्मा सब कुछ बनाने का, तो मैं बन गया हूँ शेफ़। पहले थोड़े से तेल में हम डालेंगे थोड़ी सी प्याज, ये गई है इसमें प्याज। थोड़ा सा इसको करेंगे सोते। अब बारी है, किसकी बारी है भाई? हाँ, ये है कालीफ्लावर, पत्ता गोभी, ये भी डाल दी हमने इसमें। प्याज गई है, पत्ता गोभी गई है, और अब बारी है किसकी? कैप्सिकम की। तो ये है कैप्सिकम, एक से दो कैप्सिकम ली हैं, तो इसमें कैप्सिकम भी गई। घर में बनाओ तो काफ़ी अच्छा रहता है, बाहर वाले में इतना मज़ा नहीं आता और सेटिस्फेक्शन भी नहीं होती, क्योंकि यार पता नहीं कैसे बनाते हैं कैसे नहीं बनाते। तो घर में ही ऑलमोस्ट हम सारी चीज़ें बना लेते हैं, क्योंकि मुझे काफ़ी कुछ आता है फास्ट फूड बनाना। तो बच्चों को घर में बना के खिलाता हूँ और बच्चे काफ़ी पसंद भी करते हैं। तो इसमें देखिए कैप्सिकम है, अनियन है और कैबेज है। थोड़ा सा इसको करेंगे हम फ्राई और इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे, जैसे कि ये है वाइट पेपर, सफ़ेद मिर्च का पाउडर गया इसके अंदर स्वाद अनुसार। घर में बनाओ सब कुछ अच्छा रहता है, बाहर में इतना मज़ा नहीं आता यार। अब डालेंगे इसमें हम ब्लैक पेपर, यानी कि काली मिर्च। काली मिर्च भी गई, ज़्यादा तीखा नहीं है, थोड़ा सा फ्लेवर के लिए डाला है बस। अब ये थोड़ा सा एमएसजी, ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, बट कभी कभी थोड़ा थोड़ा चलता है यार, इससे क्या एक टेस्ट एनहेंस हो जाता है। और थोड़ा सा salt as per taste. Salt डालने के बाद इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। बहुत ही अच्छा कुछ बनने वाला है, सरप्राइज़ है आपके लिए। बच्चे देखेंगे तो बहुत खुश हो जाएंगे। हमारे बच्चे भी झांक झांक के देख रहे हैं कि आज पक क्या रहा है, कौन सी बीरबल की खिचड़ी पक रही है आज। पर बच्चों को भी अभी हमने बताया ही नहीं है, क्योंकि एंड में बताएंगे तो सरप्राइज़ भी हो जाएगा और बच्चे एक्साइटेड भी होंगे। धर्मपत्नी हमारी गई है थक, स्लिप पे बैठ गई है, पानी ग्रहण किया और बाकी का जिम्मे हमारे भरोसे छोड़ दिया है। लंबी सांस लेके दर्शाया कि हाँ मैं थक गई हूँ, और बच्चे को बताया कि भाई क्या बन रहा है, थोड़ा थोड़ा बताया, थोड़ा थोड़ा छुपाया। बच्चे एक्साइटेड हो गए हैं कि यार जल्दी लाओ, भूख लग रही है, जल्दी लाओ। कूद कूद के अपनी प्रतिक्रिया जाहिर कर रहे हैं। दोबारा से एक बार किचन में मैडम ने प्लेट में कर लिया है सर्व।
दिखाने का इसका मन चाह रहा है, मैंने कहा एक बार बेड पे आ जाओ तब दिखाते हैं, तभी रिवील करते हैं कि आज हमने बनाया क्या है। बस हम दोनों को पता है कि प्लेट के अंदर क्या है, बच्चों को भी नहीं पता है। तो ये थ्री टू नहीं, हम पहले बोल रहे हैं टू और वन। वाह, ये है मल्टी कलर डम्पलिंग्स यानी कि momos. देखिए गाइस, इसमें ग्रीन भी है, येलो भी है, ऑरेंज भी है, वाइट भी है। दबा के अच्छे से फिलिंग की है और अभी टेस्ट करके बताएंगे कैसा है। बच्चों ने तो बता दिया है, आह मज़ा ही आ गया। जनाब आला, कमाल हो आप, बनाने वाले और बनाने वाले की हेल्प करने वाले। दोबारा से एक बार अपनी प्रतिक्रिया दी, मज़ा ही आ गया आज momos में। बच्चों ने काफ़ी जम के खाए और अभी भी इनका पेट नहीं भरा, अभी भी कह रहे हैं और लेके आओ और लेके आओ, जबकि हमने अराउंड थर्टी थर्टी फाइव पीसेस बनाए थे और हम चारों ने मिलके ऑलमोस्ट सारे ख़त्म कर दिए, मगर बच्चे कह रहे हैं कि अभी और लाना है, अभी और पेट नहीं भरा है। मज़ा आ गया, वाह क्या बात है, क्या बात है। हाँ और खाना है इसे, और खाना है, इसके लिए और लेके आ जाओ। छोटा सा पेट है, momos खा गई है दस और अब भी नहीं कर रही है बस। गाइस घर में बनाओ, अच्छा बनाओ, मज़े से खाओ, बाहर का खाना अवॉइड करो। बाहर पता नहीं कैसे क्या होता है, हाइजीनिक लेवल से अच्छा नहीं होता है। तो आज का करते हैं ब्लॉग एंड, फिर मिलेंगे अगले किसी ब्लॉग में अच्छे से। Tata bye bye.